If the roots of ax square plus bx plus c is equals to 0 are in the ratio m is to n, तो इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है ये हमें ढूंढना है। ओके, तो देखो इक्वेशन जो गिवन है वो ये है a x square plus b x plus c is equals to zero. ये एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और इसमें ज़ीरोज़ को हम अल्फ़ा और बीटा मान लेते हैं। तो हम मान लेते हैं कि जो इस इक्वेशन के ज़ीरोज़ हैं वो अल्फ़ा और बीटा हैं। Let alpha and beta be the zeros of this. ठीक है जी। अब ज़ीरोज़ में आपको रिलेशन मालूम होगा, नहीं मालूम है तो आप देख लो। अगर अल्फ़ा और बीटा को ऐड करोगे, मतलब ज़ीरोज़ को ऐड करोगे, तो ये चीज़ माइनस बी अपॉन ए के इक्वल होती है। एंड अगर अल्फ़ा और बीटा को मल्टीप्लाई करोगे, मतलब ज़ीरोज़ को मल्टीप्लाई करोगे, तो ये सी अपॉन ए के इक्वल होता है। ओके, बी हम बोलते हैं इस एक्स के कोएफिशिएंट को, ए हम बोलते हैं एक्स स्क्वायर के कोएफिशिएंट को, और सी हम बोलते हैं कांस्टेंट टर्म को। इसी ए बी सी को मैंने यहाँ पर यूज़ किया है। आई होप इतना क्लियर है। दूसरी चीज़ इन्होंने हमें क्या दे रखी है कि जो इसके रूट्स हैं ना वो एम और एन के रेशियो में है। ओके, मतलब जो अल्फ़ा और बीटा है इसका ratio m is to n है। क्लियर, अल्फ़ा और बीटा का ratio m is to n है। तो आप ऐसा करो कि अल्फ़ा और बीटा का अगर ratio m is to n है तो कॉमन रेशियो को के मानकर अल्फ़ा की वैल्यू निकाल लो और बीटा की वैल्यू निकाल लो। तो अगर हम यहाँ पर कॉमन रेशियो को के मान लेंगे तो अल्फ़ा की वैल्यू हो जाएगी एम के और बीटा की वैल्यू हो जाएगी एन के। ओके, हो सकता है ये भी आपको कंफ्यूज कर रहा हो, तो चलो एक छोटा सा एग्जांपल ले लेता हूँ। मान लेते हैं मैं दो नंबर्स बोलूँ कि दो नंबर्स हैं कोई और उनका ratio two is to three है। ओके, तो फॉर एग्जांपल दो नंबर्स हैं एक्स और वाई, इनका रेशियो है टू इज़ टू थ्री। तो ज़रूरी नहीं है कि वो नंबर टू और थ्री ही हों, हो ना हो सकता है वो नंबर फोर और सिक्स हो, हो सकता है वो नंबर सिक्स और नाइन हो, हो सकता है वो नंबर ट्वेंटी और थर्टी हो, क्योंकि ये सारे नंबर्स में टू इज़ टू थ्री का ही रेशियो है। ओके, आप इसे सिंप्लीफाई करो टू इज़ टू थ्री मिलेगा, इसे सिंप्लीफाई करो ये टू इज़ टू थ्री मिलेगा, इसे सिंप्लीफाई करो तो ये टू इज़ टू थ्री मिलेगा। तो जब भी हम ये बोलते हैं कि दो नंबर्स के बीच टू इज़ टू थ्री का रेशियो है, तो इट डज नॉट मीन कि वो नंबर टू और थ्री हैं, वो कुछ भी हो सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमको ये नंबर ढूंढना था तो हमको कॉमन रेशियो पता होना चाहिए इनका क्या है। तो इसमें कॉमन रेशियो टेन है, टू को टेन से मल्टीप्लाई कर दो ट्वेंटी, थ्री को टेन से मल्टीप्लाई कर दो थर्टी। तो आई होप ये रेशियो वाली बात क्लियर हो गई। तो इसी तरह मान लेते हैं कि यहाँ पर कॉमन रेशियो के है, वी डोंट नो, सो हमने मान लिया है कि कॉमन रेशियो के है। तो अल्फ़ा की वैल्यू हो जाएगी एम इंटू के, बीटा की वैल्यू हो जाएगी एन इंटू के। तो ये जो अल्फ़ा और बीटा है ना, ये वापस से हम यहाँ पर आकर लिखते हैं। अल्फ़ा की वैल्यू कितनी निकली है एम इंटू के, बीटा की वैल्यू निकली है एन इंटू के, एंड ये इक्वल है माइनस बी अपॉन ए के। इसी तरह यहाँ पर अल्फ़ा की वैल्यू है एम इंटू के और बीटा की वैल्यू है n into k is equals to c upon a. Okay, यहाँ पर आप के ले सकते हो कॉमन, तो ब्रैकेट में बचेगा m plus n is equals to minus b upon a. Okay, दूसरी तरफ एम इंटू एन और के इंटू के बन जाएगा k square is equals to c upon a.
आप यहाँ पर k की वैल्यू निकाल सकते हो, k की वैल्यू हो जाएगी माइनस बी अपॉन ए तो ऑलरेडी था, लेकिन ये m upon m plus n जब जाएगा राइट साइड में तो ये डिवाइड करेगा and we will get this in denominator. Here k square की वैल्यू मिल जाएगी, c अपॉन ए तो ऑलरेडी था, ये m और n यहाँ पर डिनोमिनेटर में पहुँचेगा तो ये हो जाएगा k square is equals to c upon a m n. इधर हमारे पास के स्क्वायर की वैल्यू है, इधर हमारे पास के की वैल्यू है, तो थोड़ा सा हम इस पार्ट को सॉल्व कर लेना तो यहाँ भी के स्क्वायर की वैल्यू मिल सकती है। तो मैं इसमें दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दूंगा, राइट में भी स्क्वायरिंग और लेफ्ट में भी स्क्वायरिंग। जब मैं राइट साइड में स्क्वायरिंग करूँगा तो मुझे मिलेगा माइनस बी का स्क्वायर, तो माइनस बी का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर होता है, क्योंकि किसी भी नंबर का स्क्वायर पॉजिटिव ही होता है। डिनोमिनेटर में मेरे पास ए का स्क्वायर आ जाएगा और एम प्लस एन का स्क्वायर आ जाएगा, तो ए का स्क्वायर मैं लिखूँगा और एम प्लस एन का स्क्वायर लिखूँगा, और लेफ्ट साइड में मेरे पास के स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि के था तो के स्क्वायर बन जाएगा। तो ये हमारी है इक्वेशन नंबर वन, इसको नाम दे देते हैं एंड इसे नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर टू। तो वन एंड टू दोनों में मैंने के स्क्वायर की वैल्यू फाइंड की है, तो from first equation and second equation ये भी वैल्यू के स्क्वायर की है और ये वैल्यू भी के स्क्वायर की है, तो दोनों आपस में इक्वेट कर सकते हैं। तो चलो जी, ये c upon a m n को c upon a m n को इक्वेट कर देते हैं इसके b square upon a square m plus n whole square. पहले तो आप ये देखो ए यहाँ भी है, ए यहाँ भी है, तो ए और ए कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि इस साइड स्क्वायर है तो एक ए कैंसिल हो जाएगा, एक ए बचा रहेगा। ओके, तो मैं लिखूंगा c upon m n is equals to b square upon a m plus n whole square. अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, तो बी स्क्वायर एम एन को मल्टीप्लाई करेगा तो आपको मिलेगा एम एन बी स्क्वायर, और ये सी और ए मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो आपको सी ए मिलेगा, m plus n whole square के साथ में सी ए मिलेगा। ओके, अब देखते हैं कोई ऑप्शन इससे मैच करता है क्या। एम एन बी स्क्वायर, तो एम एन बी स्क्वायर आप देखो एम एन बी स्क्वायर इन तीनों जगह पर है, राइट, इन तीनों जगह पर एम एन बी स्क्वायर है। हमें राइट साइड में चाहिए m plus n whole square into a c, m plus n whole square into a c, ये ऑप्शन सही है, C option is the correct option. Okay, आप इस सी ए को ए सी लिख सकते हो क्योंकि ए सी और सी ए में कोई डिफरेंस है नहीं। I hope this is clear. Okay, if there is any confusion please write in the comment section. Thank you.